नमस्कार साथियों, आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा जयपुर के ज्ञान सुधा कार्यक्रम के अंतर्गत प्रतियोगी परीक्षाओं में सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आज हम बात कर रहे हैं राजस्थान के प्रमुख राजवंशों में, और यह इस वीडियो श्रृंखला का सातवां भाग है जिसमें मुख्य रूप से हम बात करेंगे राठौड़ राजवंशों की। राजस्थान के प्रमुख राठौड़ राजवंश हम तीन हैं जिन पे हम बात करेंगे, मारवाड़ जोधपुर के, बीकानेर के और किशनगढ़ के। राठौड़ शब्द की व्युत्पत्ति राष्ट्रकूट शब्द से मानी जाती है। पृथ्वीराज रासो, नैणसी, दयालदास और कर्नल टॉड राठौड़ों को कन्नौज के जयचंद गहड़वाल का वंशज मानते हैं। राष्ट्रोड वंश महाकाव्य में राठौड़ों की उत्पत्ति शिव के शीश पर स्थित चंद्रमा से बताई है। डॉक्टर हार्नली ने सर्वप्रथम राठौड़ों को गढ़वालों से भिन्न माना है और इसका समर्थन डॉक्टर ओझा ने भी किया है। डॉक्टर ओझा ने मारवाड़ के राठौड़ों को बदायूं के राठौड़ों का वंशज माना है। अब हम बात करते हैं मारवाड़ के राठौड़ों की। इसके संस्थापक हैं राव सीहा, जिनका समय 1240 से 1273 ईस्वी माना जाता है। पाली के समीप बिट्ठू गांव के देवल के लेख से सीहा की मृत्यु की तिथि 1273 ईस्वी निश्चित होती है। इस लेख के अनुसार सीहा सेत कुंवर का पुत्र था। उसकी पत्नी पार्वती ने उसकी मृत्यु पर इस देवल का निर्माण करवाया था। इस लेख पर अश्वारोही सीहा को शत्रु पर भाला मारते हुए दिखाया गया है। इस लेख से प्रमाणित होता है कि राठौड़ों का जो राज्य है वो पाली के आसपास ही स्थित था। आस्थान बारह सौ तिहत्तर ईस्वी से बारह सौ इक्यानवे ईस्वी। सीहा के बाद आस्थान राठौड़ों का शासक बना। उसने गुंदोज को केंद्र बनाया। बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय पाली की रक्षा करते हुए उसकी मृत्यु हो गई। राव चूड़ा तेरह सौ तिरासी से चौदह सौ तेईस ईस्वी। राव वीरमदेव का पुत्र चूड़ा राठौड़ों का प्रथम महत्वपूर्ण शासक माना जाता है। अपने पिता की मृत्यु के समय चूड़ा छह वर्ष का था, इसलिए उसकी मां ने उसके चाचा मणिनाथ के पास उसे भेज दिया। उन्होंने उसे सालोड़ी गांव की एक जागीर दी। चूड़ा ने इंदा परिहारों के साथ मिलकर मंडौर को मालवा के सूबेदारों से छीना और मंडौर को अपनी राजधानी बना लिया। तो इस प्रकार से परिहारों को अपना सहयोगी बनाकर चूड़ा ने मारवाड़ में सामंत प्रथा की स्थापना की। उसने जलाल खां खोखर को पराजित कर नागौर पर अधिकार किया, परंतु जैसलमेर के भाटियों और जांगल प्रदेश के सांखलाओं के नागौर पर आक्रमण के समय वो चौदह सौ तेईस ईस्वी में मारा गया। राव चूड़ा ने नागौर के पास चूड़ासर गांव बसाया। उसकी चांद कंवरी रानी ने जोधपुर की चांद बावड़ी का निर्माण करवाया था।
कान्हा 1423 से चौदह ईस्वी। चूड़ा ने अपनी मोहिलानी रानी के प्रभाव में आकर अपने पुत्र कान्हा को अपना उत्तराधिकारी बना दिया, जबकि रणमल चूड़ा उसका सबसे बड़ा बेटा था। रणमल मेवाड़ के राणा लाखा की शरण में चला गया तथा बहन हंसाबाई का विवाह लाखा से कर दिया। राणा ने उसे दंगल धणला गाँव जागीर में दिया। 1427 ईस्वी में रणमल ने राणा मोकल की सहायता से मंडोर पर अधिकार कर लिया। उस समय कान्हा का उत्तराधिकारी सत्ता मंडोर का शासक था। राव रणमल 1427 से 1438 ईस्वी। रणमल ने अपने समय में मारवाड़ और मेवाड़ रियासतों पर प्रभाव बना रखा था। मेवाड़ी सरदारों ने 1438 ईस्वी में उसी की प्रेयसी भारमली की सहायता से चित्तौड़ में रणमल की हत्या करवा दी। राव जोधा 1438 से चौदह पिता रणमल की हत्या के बाद जोधा ने चित्तौड़ से भागकर बीकानेर के समीप काहुनी गाँव में शरण ली। चूड़ा के नेतृत्व में मेवाड़ की सेना ने राठौड़ों की राजधानी मंडोर पर अधिकार कर लिया। पंद्रह वर्ष बाद राव जोधा मंडोर पर पुनः अधिकार कर पाया। आवल बावल की संधि चौदह सौ तिरपन ईस्वी। राणा कुंभा और राव जोधा के मध्य आवल बावल की संधि हुई। जोधा ने अपनी पुत्री श्रृंगार देवी का विवाह कुंभा के पुत्र रायमल से कर दिया। राव जोधा द्वारा अपने पुत्रों और प्रमुख सरदारों में राज्य बांटने के कारण राव जोधा को मारवाड़ रियासत में सामंत प्रथा का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसी नीति का परिणाम था कि राव जोधा के पुत्र बीका द्वारा बीकानेर राज्य की स्थापना की गई। जोधपुर नगर की स्थापना चौदह ईस्वी। राव जोधा ने चौदह ईस्वी में जोधपुर नगर की स्थापना कर चिड़ियाटूक पहाड़ी पर मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया और उसे अपनी राजधानी बनाया। मेहरानगढ़ किले में चामुंडा मंदिर के मंदिर और राठौड़ों की कुलदेवी नागणेची माता के मंदिर का निर्माण राव जोधा ने ही करवाया था। जोधा की हाड़ी रानी जसमादे ने जोधपुर में रानीसर तालाब बनवाया था। राव सातल। जोधा के पुत्र राव सातल ने सातलमेर कस्बा बसाया। उसकी भटियाणी रानी फूला ने जोधपुर में कुलेला तालाब बनवाया था। अजमेर के हाकिम मल्लू खां के समय पीपाड़, जो कि जोधपुर में आता है, के युद्ध में घायल हो जाने के कारण राव सातल की मृत्यु हो गई। चौदह सौ बानवे ईस्वी का समय था। इस युद्ध में राव सातल विजयी रहा था। राव सूजा, चौदह सौ बानवे ईस्वी से पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी। यह राव जोधा का दूसरा पुत्र था। इसके समय बीकानेर के राव बीका ने जोधपुर पर आक्रमण किया था।
राव गांगा 1515 ईस्वी से 1532 ईस्वी। गंगा ने अपने पुत्र मालदेव को खानवा के युद्ध में राणा सांगा की सहायता के लिए भेजा था। राव गांगा ने सेवकी गाँव, जो कि जोधपुर में है, के युद्ध में पंद्रह ईस्वी में बीकानेर के राव जैत सिंह की सहायता से अपने विद्रोही चाचा शेखा और नागौर के दौलत खां की सेनाओं को हराया। राव मालदेव 1532 से पंद्रह ईस्वी। पंडित रेऊ के अनुसार राव गांगा अफीम के नशे में महल की खिड़की से गिर पड़े। डॉक्टर ओझा ने मालदेव को गांगा का हत्यारा माना है। नैणसी और बांकीदास ने इस घटना का कोई उल्लेख नहीं किया। राव मालदेव की माता सिरोही के देवड़ा जगमाल की बेटी थी। सोजत के किले में राज्याभिषेक के एक वर्ष बाद मालदेव जोधपुर गया। समकालीन फारसी इतिहासकारों ने राव मालदेव को हशमत वाला बादशाह कहा है। नागौर विजय 1533 ईस्वी। नागौर के दौलत खां को हीराबाड़ी के युद्ध में पराजित कर नागौर पर अधिकार कर लिया। सिवाना की विजय 1538 ईस्वी में सिवाना पर राव डूंगर सिंह का अधिकार था। मेड़ता व अजमेर पर अधिकार पंद्रह ईस्वी। राव वीरमदेव को पराजित कर मालदेव ने 1538 ईस्वी में मेड़ता और अजमेर को अपने नियंत्रण में ले लिया। वीरमदेव भागकर शेरशाह सूरी की शरण में चला गया। जालोर की विजय पंद्रह ईस्वी। राठौड़ बीदा के नेतृत्व में मारवाड़ी सेना ने सिकंदर खां को पराजित कर जालोर को जीत लिया। भद्राजून और रायपुर पर अधिकार पंद्रह ईस्वी। भद्राजून और रायपुर पर सिंगलों का अधिकार था। सिंगलों का नेता वीरा को पराजित कर उस पर अधिकार कर लिया। बीकानेर विजय पाहुबा का युद्ध 1541 ईस्वी। राठौड़ कंपा के नेतृत्व में मालदेव की सेना ने पाहिबा के युद्ध में राव जैत सिंह को पराजित कर बीकानेर पर अधिकार कर लिया। इस युद्ध में राव जैत सिंह मारा गया। मालदेव ने कंपा को झुंझुनू की जागीर देकर बीकानेर का प्रशासक नियुक्त कर दिया। हुमायूं से संबंध। राव मालदेव ने शेरशाह सूरी से पराजित हुमायूं को बीकानेर के परगना और उचित सहायता देने का प्रस्ताव रखा था, परंतु हुमायूं एक वर्ष बाद मारवाड़ पहुँचा। हुमायूं पंद्रह ईस्वी में फलोदी से वापस अमरकोट की ओर चला गया। गिरिसामेल जैतारण युद्ध या पाली का युद्ध पंद्रह ईस्वी। इस युद्ध से पूर्व शेरशाह ने चालाकी से काम लेते हुए मालदेव के सेनानायकों जैता और कंपा को अपनी तरफ़ मिलाने का ढोंग रचा था, जिस कारण मालदेव युद्ध से वापस जोधपुर लौट गया। जैता और कंपा ने बची हुई सेना के साथ शेरशाह की सेना का वीरता से मुकाबला किया। जैता और कंपा की वीरगति को प्राप्त हुए तथा राठौड़ सेना पराजित हुई। इस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह सूरी को कहना पड़ा कि एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। शेरशाह सूरी ने जोधपुर पर अधिकार कर लिया। परिणामतः मालदेव सिवाना चला गया। शेरशाह ने मेड़ता वीरमदेव को तथा बीकानेर कल्याण कल्याणमल को सौंप दिए।
मई 1545 ईस्वी में शेरशाह सूरी की मृत्यु के बाद राव मालदेव ने जोधपुर सहित अपने संपूर्ण राज्य को पुनः अधिकार में ले लिया। राणा उदय सिंह से संबंध। मालदेव ने बणवीर के विरुद्ध उदय सिंह की सहायता की थी, परंतु बाद में खैरवा के ठाकुर जैत्र सिंह की दूसरी पुत्री से विवाह के प्रश्न पर मालदेव ने उदय सिंह से संबंध बिगाड़ लिए। राव मालदेव ने अजमेर के हाजी खां पठान को हरमाड़ा के युद्ध में सहायता दी और इस युद्ध में हाजी खां विजयी रहा। राव मालदेव ने पोकरण और मेड़ता के दुर्गों का निर्माण कराया तथा सोजत, नागौर और सिवाना के दुर्गों का जीर्णोद्धार करवाया। रूठी रानी। जैसलमेर की भाटी शासक लूणकरण की पुत्री उमादे का विवाह 1536 ईस्वी में राव मालदेव के साथ हुआ था, परंतु विवाह के बाद वह मालदेव से रूठकर अजमेर के तारागढ़ में रहने लगी। वह राजस्थान के इतिहास में रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध है। अजमेर पर शेरशाह का अधिकार हो जाने के बाद वह कोसाने जोधपुर और गुंदोज पाली होते हुए अंततः केलवा राजसमंद चली गई। मालदेव की मृत्यु पर वह सती हो गई। राव चंद्रसेन पंद्रह से पंद्रह ईस्वी। राव मालदेव ने अपने ज्येष्ठ पुत्र राम को राज्य से निर्वासित कर दिया, अतः वह मेवाड़ में केलवा चला गया। दूसरे पुत्र उदय सिंह को भी राज्याधिकार से वंचित कर फलौदी की जागीर दे दी। अतः मालदेव का तीसरा पुत्र चंद्रदेव मारवाड़ का शासक बना। चंद्रसेन के शासक बनने पर मालदेव का सबसे बड़ा पुत्र राम अकबर के दरबार में चला गया तथा मुगल सेवा में रहने लगा। पंद्रह ईस्वी में हुसैन कुली खां के नेतृत्व में मुगल सेना ने जोधपुर पर अधिकार कर लिया। राव चंद्रसेन भद्राजून चला गया। नागौर दरबार 1570 ईस्वी। अजमेर यात्रा के दौरान 1570 ईस्वी में अकबर लगभग एक वर्ष तक नागौर में रुका। अकाल राहत के रूप में उसने यहाँ शुक्र तालाब का निर्माण करवाया। नागौर दरबार में रावल हरराय, राव कल्याणमल और उदय सिंह इन लोगों ने मुगल अधीनता को स्वीकार कर लिया। माना जाता है कि राव चंद्रसेन भी नागौर दरबार में गया था, परंतु अधीनता स्वीकार किए बिना ही वापस भद्राजून चला गया। नागौर दरबार के बाद अकबर ने बीकानेर के कुंवर राय सिंह को जोधपुर का हाकिम नियुक्त किया। पंद्रह ईस्वी में भद्राजून पर मुगलों का अधिकार तो हो गया और इस कारण राव चंद्रसेन वहाँ से सिवाना चला गया। पंद्रह ईस्वी में मुगलों ने सिवाना को जीत लिया। चंद्रसेन सिवाला से निकलकर पीपलोद और वहाँ के काणुजा की तरफ़ भाग गया। मुगलों से संघर्ष के दौरान राव चंद्रसेन को स्वदेश छोड़कर मेवाड़, सिरोही, डूंगरपुर और बांसवाड़ा राज्यों में शरण लेनी पड़ी। 11 जनवरी सोलह ईस्वी को सिंचाई सोजत परगने में सारण के पास उसका देहांत हो गया। इस प्रकार राव चंद्रसेन राजपूते का प्रथम शासक था, जिसने आजीवन मुगलों की अधीनता को स्वीकार नहीं किया। राव चंद्रसेन की मृत्यु के तीन वर्ष तक अकबर ने मारवाड़ को खालसा रखा था।
राव चंद्रसेन के उपनाम मारवाड़ का प्रताप, राणा प्रताप का अग्रगामी, भूला बिसरा शासक। मोटा राजा उदय सिंह पंद्रह से पंद्रह ईस्वी। राव चंद्रसेन की मृत्यु के तीन वर्ष बाद बादशाह अकबर ने पंद्रह ईस्वी में मालदेव के दूसरे पुत्र उदय सिंह को जोधपुर का शासक स्वीकार कर लिया। मोटा राजा उदय सिंह जोधपुर के प्रथम शासक थे जिसने मुगल अधीनता स्वीकार की और उनसे वैवाहिक संबंध स्थापित किए। उदय सिंह ने अपनी पुत्री मानीबाई का विवाह पंद्रह ईस्वी में शहजादे सलीम, जो कि जहांगीर के नाम से प्रसिद्ध हुआ, के साथ किया। इसे जगत गोसाई और जोधाबाई नामों से जाना गया। खुर्रम का जन्म जगत गोसाई से ही हुआ था। पंद्रह ईस्वी में लाहौर में मोटा राजा उदय सिंह की मृत्यु हो गई। राजा सूर सिंह पंद्रह से 1619 ईस्वी। अकबर ने 1604 ईस्वी में सूर सिंह को सवाई राजा की उपाधि प्रदान की। राजा गज सिंह 1619 से 1638 ईस्वी। बादशाह जहांगीर ने 1621 ईस्वी में उन्हें दलथम्बन की उपाधि प्रदान की। सोलह ईस्वी में आगरा में गज सिंह का देहांत हो गया। गज सिंह ने अपने ज्येष्ठ पुत्र अमर सिंह को नागौर की जागीर प्रदान कर दूसरे पुत्र जसवंत सिंह को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। अमर सिंह राठौड़। पिता गज सिंह द्वारा उत्तराधिकार से वंचित किए जाने के बाद अमर सिंह शाहजहां के दरबार में चला गया। बादशाह ने उसे नागौर की जागीर दी। अमर सिंह और बीकानेर के कर्ण सिंह के मध्य जाखमणिया गाँव को लेकर सीमा विवाद हुआ, जिसे मतीरे की राड़ कहा जाता है, जो कि सोलह ईस्वी में हुई थी। सोलह ईस्वी में ही अमर सिंह ने मुगल दरबार में सलावत खां द्वारा गंवार कहे जाने पर भरे दरबार में उसकी हत्या कर दी तथा इस झड़प में स्वयं भी मारा गया। महाराजा जसवंत सिंह 1638 से 1678 ईस्वी। जसवंत सिंह का राज्याभिषेक 1638 ईस्वी में आगरा में हुआ। बादशाह शाहजहां ने उसे महाराज की उपाधि प्रदान की। मुगल उत्तराधिकारी संघर्ष शाहजहां के पुत्रों के मध्य हुए। उत्तराधिकारी संघर्ष में जसवंत सिंह ने दारा शिकोह का साथ दिया था। धर्मत उज्जैन का युद्ध 25 अप्रैल सोलह ईस्वी। इस युद्ध में केंद्रीय सेना का नेतृत्व महाराजा जसवंत सिंह और कासिम खान ने किया, परंतु औरंगज़ेब ने इस सेना को पराजित कर दिया। धर्मत के युद्ध में पराजय के बाद जसवंत सिंह जोधपुर आया तो उसकी हाड़ी रानी जसवंत दे, जो कि बूंदी के शत्रुसाल हाडा की बेटी थी, उसने किले के द्वार बंद कर दिए थे। खजुआ इलाहाबाद का युद्ध 5 जनवरी सोलह ईस्वी। इस युद्ध में जसवंत सिंह और जसवंत जो है औरंगज़ेब की ओर से युद्ध में शामिल हुआ, परंतु युद्ध के दौरान सूजा से मिलकर युद्ध किया और पराजित हुआ। दौराई अजमेर का युद्ध मार्च सोलह ईस्वी। इस युद्ध में औरंगज़ेब ने दारा को निर्णायक रूप से पराजित किया। दारा को कैद कर कुछ समय कांकवाड़ी अलवर के किले में कैद रखा था।
शाहजहां ने जसवंत सिंह को सात हज़ार का मनसब दिया था, जिसे औरंगज़ेब ने भी बहाल रखा। बादशाह औरंगज़ेब ने महाराजा जसवंत सिंह को निम्न प्रांतों की सूबेदारी दी थी, गुजरात, दक्षिण और काबुल। काबुल की सूबेदारी के दौरान ही 28 नवंबर सोलह ईस्वी को अफ़गानिस्तान में जसवंत सिंह का देहांत हो गया। जसवंत सिंह की मृत्यु पर औरंगज़ेब ने कहा कि दरवाज़ा एक कुफ्र शिकस्त अर्थात धर्म विरोध का दरवाज़ा टूट गया। जसवंत सिंह की रचनाएँ भाषा भूषण अपरोक्ष सिद्धांत सार, प्रबोध चंद्रोदय और जसवंत सिंह के कुछ प्रमुख दरबारी हैं, दलपत मिश्र, जसवंत विलास, नरहरिदास, अवतार चरित्र, रामचरित्र कथा, निर्माण कार्य, जान सागर, जसवंत सिंह की पत्नी अतिरंगदे ने जोधपुर में जान सागर तालाब बनवाया, जिसे शेखावत जी का तालाब भी कहते हैं। कल्याण सागर, इसका निर्माण जसवंत दे ने रतनाड़ा भी ईरानी ने करवाया, जिसे रतनाड़ा भी कहा जाता है। राई का बाग, जोधपुर में स्थित राई का बाग का निर्माण जसवंत दे ने सोलह ईस्वी में करवाया था। जसवंतपुरा, महाराजा जसवंत सिंह ने औरंगाबाद के निकट जसवंतपुरा कस्बा बसाया, जहाँ जसवंत सागर तालाब बनवाया गया। महाराजा जसवंत सिंह ने काबुल से अनार के बीज लाकर जोधपुर के कागा के बाग में लगवाए थे। माना जाता है इसलिए जोधपुर के अनार अपनी मिठास के लिए प्रसिद्ध हैं। मुणोत नैणसी 1610 से 1670 ईस्वी। राजस्थान के क्रमबद्ध इतिहास लेखक, लेखन में प्रथम इतिहासकार नैणसी का जन्म 1610 ईस्वी मारवाड़ में हुआ था। सोलह ईस्वी में नैणसी महाराजा जसवंत सिंह के दीवान नियुक्त हुए, परंतु सोलह ईस्वी में इन पर राजकीय धन के गबन का आरोप लगाकर बंदी बना लिया गया। बंदी अवस्था में जब नैणसी को औरंगाबाद से मारवाड़ लाया गया तो फुलसरी ग्राम, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, वहाँ पे उन्होंने आत्महत्या कर ली। नैणसी की रचनाएँ, नैणसी री ख्यात, मारवाड़ रा परगनारी विगत। नैणसी ख्यात में राजस्थान का समग्र इतिहास वर्णित है। इसी ख्यात के कारण मुंशी देवी प्रसाद ने नैणसी को राजपूतने का अबुल फजल कहा है। मारवाड़ रा परगना विगत में मारवाड़ रियासत का विस्तृत वर्णन बताया गया है। महाराजा अजीत सिंह सोलह से 1724 ईस्वी। महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु के समय उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं था, इसलिए बादशाह औरंगज़ेब ने मारवाड़ राज्य को खालसा घोषित कर दिया। जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद उनकी गर्भवती पत्नी ने 19 फरवरी सोलह को लाहौर में अजीत सिंह को जन्म दिया। अजीत सिंह के दिल्ली पहुँचने पर औरंगज़ेब ने उसे जोधपुर का राजा मानने से इनकार कर जेल में डाल दिया। राठौड़ दुर्गादास के नेतृत्व में राठौड़ ने अजीत सिंह को जेल से निकालकर जोधपुर का शासक बनाने तथा मारवाड़ को मुगल अधिकार से मुक्त कराने के लिए एक लंबा संघर्ष किया, जिसे तीस वर्षीय युद्ध कहा जाता है। औरंगज़ेब ने अमर सिंह राठौड़ के पौत्र इंद्र सिंह को 36 लाख रुपए के बदले में जोधपुर का शासक स्वीकार कर लिया था।
अजीत सिंह को दिल्ली से बाहर निकालने में अजीत सिंह की धाय माँ गोरो ने अपने पुत्र की कुर्बानी दी थी। गोरो को मारवाड़ की पनाधाय कहा जाता है। दुर्गादास अजीत सिंह को मुगल कैद से मुक्त करवाकर मेवाड़ ले गया, जहाँ महाराणा राज सिंह ने उसे केलवा की जागीर थी। इस संघर्ष में राज सिंह ने राठौड़ों को खुला समर्थन दिया था। औरंगज़ेब ने मेवाड़ मारवाड़ विरोध का दमन करने के लिए शहजादे अकबर को भेजा, जिसने राजपूतों के समर्थन से एक जनवरी एक जनवरी सोलह ईस्वी को नाडोल में स्वयं को बादशाह घोषित कर दिया। औरंगज़ेब ने कूटनीति से अकबर राजपूत गुट को भंग कर दिया। इसके कारण दुर्गादास अकबर को मराठा छत्रपति संभाजी के पास ले गया। मेवाड़ के नए महाराणा जयसिंह ने 24 जून सोलह ईस्वी को औरंगज़ेब से संधि कर ली और अजीत सिंह को सहायता देना बंद कर दिया। मेवाड़ से हटने के बाद अजीत सिंह को सिरोही राज्य में कालिंदी नामक स्थान पर रखा गया, जहाँ मुकुंद दास खींची की देखरेख में पुरोहित जयदेव की पत्नी ने अजीत सिंह का लालन पालन किया। दुर्गादास ने अकबर के बेटे रोशन अख्तर और पुत्री सफिया तुन्निसा को शरण दी तथा सोलह ईस्वी में उन्हें औरंगज़ेब को सौंप दिया। इस पर औरंगज़ेब ने दुर्गादास को सिवाना, जैतारण और मेड़ता तथा अजीत सिंह को जालोर और सांचौर परगने जागीर में दिए। तीन मार्च 1707 ईस्वी में औरंगाबाद में औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद अजीत सिंह ने शाही अधिकार ज़फ़र कुली को निकालकर 12 मार्च 1707 ईस्वी को जोधपुर पर अधिकार कर लिया। अजीत सिंह ने 1715 ईस्वी में अपनी पुत्री इंद्र कुंवरी का विवाह बादशाह फर्रुखसियार से किया था। 23 जून 1724 ईस्वी को पुत्र बख्त सिंह द्वारा धोखे से अजीत सिंह की हत्या कर दी गई। अजीत सिंह की रचनाएँ गुणसागर, निर्वाण दुहा, दुर्गा पाठ भाषा, अजीत सिंह रा कहा दुहा, अजीत सिंह री कविता, अजीत सिंह रा गीत, दुहा श्री ठाकुर रा। निर्माण कार्य, जसवंत सिंह का स्मारक मंडोर, घनश्याम मंदिर जोधपुर, मूल नायक मंदिर जोधपुर, फतेह महल जोधपुर, एक थंबा महल या प्रहरी मीनार जोधपुर। दुर्गादास राठौड़ 1638 से 1718 ईस्वी। दुर्गादास जसवंत सिंह के मंत्री दुनेरा के जागीरदार आस्करण का पुत्र था। इनका जन्म 1638 ईस्वी में सालवा गाँव में हुआ था। आस्करण द्वारा त्याग देने पर इनकी माता ने इनका लालन पालन लुणेवा गाँव में किया। सोलह सौ पचपन ईस्वी में दुर्गादास मारवाड़ राज्य की सेवा में नियुक्त हुआ। सोलह सौ अठानवे ईस्वी में औरंगज़ेब ने दुर्गादास को तीन हज़ार दो हज़ार का मनसब दिया तथा सिवाना, जैतारण और मेड़ता की जागीर दी। अजीत सिंह ने 1707 ईस्वी में शासक बनने के बाद दुर्गादास को मारवाड़ से निर्वासित कर दिया, जिससे वह मेवाड़ चला गया, जहाँ महाराणा अमर सिंह द्वितीय ने इसे विजयपुर और रामपुरा की जागीर दी। दुर्गादास 1717 ईस्वी में उज्जैन गया, जहाँ 22 नवंबर 1718 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। उज्जैन में ही क्षिप्रा नदी के तट पर दुर्गादास का अंतिम संस्कार हुआ। दुर्गादास को मारवाड़ का अणबिंदिया मोती कहा जाता है। कर्नल टॉड ने उसे राठौड़ का यूलिसेस कहा है।
अभय सिंह सत्रह सौ चौबीस से सत्रह सौ उनचास ईस्वी। महाराजा अजीत सिंह की हत्या के बाद उसका ज्येष्ठ पुत्र अभय सिंह जोधपुर का शासक बना। खेजड़ली आंदोलन अभय सिंह के समय ही हुआ था। कामदार गिरधारी दास द्वारा खेजड़ली गाँव से वृक्षों को काटने के आदेश पर इन वृक्षों को बचाने के लिए अमृता देवी के नेतृत्व में 28 अगस्त 1730 ईस्वी में विश्नोई संप्रदाय के तीन स्त्री पुरुषों ने अपनी शहादत दी, जिसमें खेजड़ली या चिपको आंदोलन कहा जाता है। बख्त सिंह सत्रह से सत्रह ईस्वी। जोधपुर महाराजा अभय सिंह और उनके भाई नागौर के बख्त सिंह के मध्य जोधपुर की गद्दी के लिए संघर्ष था। जून सत्रह ईस्वी में अभय सिंह की मृत्यु के बाद उसका पुत्र राम सिंह जोधपुर का शासक बना, परंतु बख्त सिंह ने राम सिंह को पराजित कर जोधपुर अधिकार कर लिया। विजय सिंह सत्रह से सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी। सितंबर सत्रह ईस्वी में बख्त सिंह की मृत्यु के बाद उसका बेटा विजय सिंह जोधपुर का शासक बना। अभय सिंह के पुत्र राम सिंह ने मराठों की सहायता ली, जिससे जयप्पा सिंधिया ने जोधपुर पर आक्रमण कर सत्रह ईस्वी में मेड़ता के समीप विजय सिंह को पराजित किया। पराजित विजय सिंह ने नागौर में शरण ली, परंतु मराठों द्वारा नागौर को घेर लेने पर विजय सिंह ने धोखे से जयप्पा सिंधिया की हत्या करवा दी। जयप्पा सिंधिया की हत्या से नाराज़ मराठा सेना के भयंकर आक्रमण से पराजित विजय सिंह को सत्रह ईस्वी में मराठों की सभी शर्तें स्वीकार करनी पड़ी तथा अजमेर मराठों को और जालोर सहित आधा मारवाड़ राम सिंह को देना पड़ा। सत्रह ईस्वी में राम सिंह की मृत्यु हो गई। मान सिंह 1803 से अठारह ईस्वी। कृष्णा कुमारी विवाद के कारण जयपुर के जगत सिंह ने गिंगोली के युद्ध में मान सिंह को पराजित किया। महाराजा मान सिंह ने 6 जनवरी 1818 ईस्वी को अंग्रेज़ों से संधि कर ली। मानसिंह ने नाथ संप्रदाय के देवनाथ को अपना गुरु बनाया तथा जोधपुर में नाथ संप्रदाय के प्रधान मंदिर महामंदिर का निर्माण करवाया। यह राजस्थान में नाथ संप्रदाय का सबसे बड़ा केंद्र है। महाराजा मानसिंह ने मेहरानगढ़ में मान पुस्तकालय की स्थापना की। बांकीदास इसका प्रमुख विद्वान दरबारी था।